बॉलीवुड की सुपरहिट film Krrish में ऋतिक रोशन के बचपन का किरदार निभाने वाला child artist मिकी धामीजानी अब बड़ा होकर आंखों का सर्जन बन गया है। भारतीय मीडिया के मुताबिक मिकी धामीजानी ने अपने ऑफिशियल इंस्टाग्राम हैंडल पर अपनी वीडियो पोस्ट की, जो कि सोशल मीडिया के मुख्तलिफ पेजेस पर भी वायरल हो रही है। मज़कूरा वीडियो में डॉक्टर मिकी धामीजानी अस्पताल में मौजूद हैं और इनके हाथ में आंखों के इलाज में इस्तेमाल होने वाली दवा भी मौजूद है, जबकि वीडियो में इनकी फिल्म Krrish के सीन भी दिखाए गए हैं। डॉक्टर मिकी धामीजानी ने कहा कि ना जाने कितनी बार मुझे देखकर लोग ये कहते हैं कि हमने आपको पहले भी कहीं देखा है। इन्होंने कहा कि यकीनन सबने मुझे पहले देखा होगा, क्योंकि माजी में मुझे जूनियर Krrish का किरदार अदा करने और फिल्म Krrish के इंतहाई बासलाहियत कास्ट के साथ काम करने का नाकाबिले यकीन मौका मिला था। मेरे लिए इस फिल्म का हिस्सा बनना वाकई खुशी की बात थी। डॉक्टर मिकी ने कहा कि एक child artist बनने से लेकर आंखों का सर्जन बनने तक मेरा सफ़र हैरत अंगेज रहा। इस सफ़र के दौरान मैंने बहुत कुछ सीखा। इन्होंने कहा कि मैंने फिल्म में सुपर हीरो के बचपन का किरदार अदा किया था, लेकिन अब मैं हकीकी ज़िंदगी में लोगों की आंखों की देखभाल करके एक सुपर हीरो बन गया हूँ। डॉक्टर मिकी ने मजीद कहा कि मैं लोगों की जानिब से मिलने वाली मोहब्बत के लिए सबका बेहद शुक्रगुजार हूँ। वाज़ेह रहे, साल 2006 में रिलीज होने वाली फिल्म में ऋतिक रोशन ने Krrish का मरकजी किरदार अदा किया था, जबकि इनके बचपन का किरदार मिकी धामीजानी ने निभाया था। इस फिल्म की दीगर कास्ट में प्रियंका चोपड़ा, रेखा और नसीरुद्दीन शाह शामिल थे। फिल्म के पहले हिस्से की कामयाबी के बाद फिल्म साज राकेश रोशन ने Krrish के मजीद सीक्वल्स भी रिलीज किए थे, जो कि कामयाब हुए थे।